जिलाविदिक सेवपराधिकरण के ततावधान में जुनपत नियाधी स्थेज प्रतापतिवारी के अद्धेख्सता में दीवानी नियाले परसर में रास्टी लोक अधालत का आजिन किया गया जिसके संबंध में जुनपत ने आया थी स्टेज प्रताफ तिवारी ने बताया कि रास्टे लोग अदालत में 4,084,798 वादो का निस्तारण किया गया जिसमें से मेरे द्वारा 30 वादो का निस्तारण किया गया ततापीठ असीन अधिकारी वाड़ी ज्यक नियाले द्वारा 9 मोटस दुरगटना दावा अधिकरन गुरकपूर द्वारा 212 वादो का निस्तारण करते हुए 6 अरब 99 करोन 56,89,500 रुपे प्रतिकर एवार्ड पारि किया गया इसके अलावा पारिवारीक नियाले द्वारा 75, Πारिवारीक वादो का निस्तारण किया गया सभी नियाले द्वारा 35,99 आपराधिक मामलो का निस्तारण किया गया जिसमें से 1 अरब 93,6,33,200 रुपे वसूल आ गया राजत सुवा अन्य विवागों दौरा 4,51,591 प्री-लिटिगेशन वादो का निस्तारंड किया गया उन्होंने बताए कि रास्टे लोग अदालत में 5,21,504 मामलों मैं से 4,84,798 मामलों का निस्तारंड किया गया तथा 24,49,44,903 रुपए जमा करवाई गये इस संबन्ध में गुरकपूर नियूस से बात करते वे जुन पत्नियादी स्थेश प्रताप तिवारी ने कहा आज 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 आजए आज आजए है आज आजए अब ही आजएक गूता है सब की आहूती चाहिए इसी अग में इसलिए बढ़ जोड़ता हूँ प्रिपिटीशन, मैं केवल यह कहना चाहूँगा, कि आज भारत वरश भी, मुकदमों की संख्या, चाहे वो निस्तल जुणीशन डाटा ग्रेट पर जो मुकदमे दर्ज हैं, उनकी या जो नहीं दर्ज हैं, उनकी हया वह इस्तिती है, साले चाहर करोड मुकदमे 31 माई तर निस्तल जुणीशन डाटा ग्रेट पर थे, जो बिगत माँ, 4,7 करोड हो चुके हैं, यानि 20 लाट मुकदमे 3-4 महीनों में बढ़े हैं, हम पूर्ण प्रयाप्न कर रहे हैं, नौ नौ पर 1995 को एक अधिनियम पारित हुआ, जो आटिल 39-1 के अनुक्रम में उसे गत्य देने के लिए था, या लीगल सर्विसेज अथार्टी आक्ट, सेक्शन 22-1 का समावेश, 2002 में पर्मानेट प्लो का जालत का समावेशन करके उसमें किया गया है, हम हर वह प्रेत्न कर रहे हैं, हमारा ताथ पेरे सरकार हर वह प्रेत्न कर रही है, कि हम इन मुक्रम की संख्या को कम करें। शुक नहीं था, पर अध्यू ठीक है, पर इस्तितिया जब दैसे दिख जाएं, वैसा आप हो कर लेना चाहिए, तो अब आ ही गए हैं, तो दो-चार बाते आप से शेर भी कर लें। हमारे पूर्वक्ताओं में हमारे वित्र श्री शाकेत विहरी नीपक सहाब, फिठासी नाधिकारी वाणेजिक न्याले, उनका एक यक्ष प्रस्ण था, सुसंगत था, पर उसके बारे में पहले उससे कोई वारता नहीं हुई थी, मैं नेरियम साहब से कहा भी, अगर माननी न्याले का आदेश है, तो जरूर सियारो साहब साहब इस कारे के लिए जिलादिकारी महोदय की और से कहे गए भी हैं, तो मैं बेक्षा करूँगा किस यारो साहब, आगे से कोई इस तरह के यहोगो ना हो, आपसी सामन जस्त से ही यह लोक अदालत का रथ अपने मंजिल को उप्राफ्द करेगा, सबकी आवोती आवश्यक है यह दिमें, और ग्यार भी ग्यार, इन सब के पीछे सबसे बड़े जरूरी चीज़ें जो हमारे बड़े भाई स्री पांडे साहब ने कहा, जिनके आशिरवाद से इश्वर की बंदना से हम लोग प्रारंब करते हैं आज के लोक अदालत को, तो उमीद है, विश्वास है कि हर बार की भाती अच्छे परिड़ाम होंगे, अब बाकी इस टाइम एक्षिन नाओ, वी एक्षिन नाओ, वी एक्षिन नाओ, वी एक्षिन नाओ, आप जानते ही हैं कि राश्ट्रिय लोग अधालत में ऐसे मामले जो छोटे-मोटे मामले हैं शमनीय मामले हैं जो 138 नेगोशीबल इंस्टुमेंट अक्ट के अंतरगत है चेकनादरन के मामले Scorpion और चोटे-मोटे अपराधीक और दिवानी इसे मामले सभी मामले शरम संबंदीत विदूत संबंदित, अन्य पारिवारिक मामले, वाडीजिक नियाले संबंदित मामले, ऐसे सभी मामले इसमें चोटे हैं जिनने पक्ष आपस में बैठ के सुलश समझोते से निस्तारन कर सकते हैं। उसमें बैठते हैं निस्तार्ण करते हैं क्योंकि नियाले के समाने उसमें बहुत समय लग जाता है इसलिए हम अपील करेंगे गोरकूर वासियों से कि आज राष्टिय लोक अदालत का लाब उठाएं और अपने छोटे-छोटे मामलों को जहां भी वह पेंडिंग हो जहां प करेंड है